Hey everyone, welcome to our channel Universal Laws. This is another lecture on MP Land Revenue Code. आज इस वीडियो में हम फाइनली एम पी एल आर सी को कम्प्लीटली एंड तक पढ़ लेंगे। Okay, so this video will be going to very helpful for the upcoming prelims exam. And देखिए, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस पर्टिकुलर सेक्शन से किस तरह का क्वेश्चन Prelims एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है, as well as mains point of view से किस तरह के क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। सभी पॉइंट्स हम डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो में। ओके, एंड अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर बहुत सा ऐसा कंटेंट अवेलेबल है जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल हो सकता है। सभी वीडियोस के जो लिंक हैं वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, वहाँ से आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं। ऑल्सो अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि आप प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जा कर के वहाँ से डायरेक्टली हर एक सब्जेक्ट वाइज वीडियोस देख सकते हैं। और I suggest कि आप वीडियोस के एक प्रॉपर सीक्वेंस में ही देखें ताकि आपको सब्जेक्ट को समझने में आसानी रहे। So section 203 that is alluvion and diluvion. देखिए, एलुवियन और डिलुवियन का क्या मतलब है। Section 203 समझाता है कि alluvial land formed on any bank, bank से यहाँ पर मतलब है रिवर बैंक से, कि जो नदी का किनारा है, अगर उस किनारे पर, उस तट पर यदि कोई भी एलुवियल लैंड, एलुवियल लैंड ही क्यों कहा गया, बिकॉज एलुवियल सॉइल आप जानते होंगे कि एक ऐसी सॉइल होती है जिसे कि बहुत ज़्यादा फर्टाइल समझा जाता है, जो कि बहुत फर्टाइल होती है। तो यदि कोई भी एलुवियल लैंड फॉर्म होता है किसी भी रिवर बैंक पर, कि सपोज ये नदी का किनारा है, इस किनारे पर बार बार इस तरह से पानी आ रहा है और यहाँ पर मिट्टी इकट्ठा हो गई है, तो वो जो एलुवियल सॉइल यहाँ पर इकट्ठी हुई, जो एलुवियल लैंड यहाँ पर बना, वो किसका होगा? It shall be vested in the state government, वो स्टेट गवर्नमेंट का होगा। ओके, लेकिन यहाँ पर एक बात कही गई है कि जो भूमि स्वामी है of the land adjoining such bank, कि इस तरह के नदी किनारे यदि कोई भी भूमि स्वामी है जिसका कोई लैंड है वहाँ पर, तो पहले उसको भी थोड़ा अधिकार दिया जा सकता है उस एलुवियल लैंड में, free from the payment of land revenue, और उस लैंड के रिस्पेक्ट में आपको रेवेन्यू पे करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है यदि वो जो एलुवियल लैंड है वो हाफ हेक्टेयर से ज़्यादा का नहीं है। मीन्स समझेंगे फिर से कि सपोज़ ये कोई लैंड है, कोई भूमि है, ओके, एंड यहाँ पर इस तरह से पानी आकर के बार बार यहाँ पर एलुवियल लैंड कुछ फॉर्म हो गया। तो जो भी ये एलुवियल लैंड फॉर्म हुआ है, यदि ये हाफ हेक्टेयर से कम का है तो ये किसका होगा? भूमि स्वामी का होगा, और भूमि स्वामी को इसके रिस्पेक्ट में कोई रेवेन्यू पे करने की भी ज़रूरत नहीं है। Okay, similar goes with diluvium. देखिए एलुवियन का मतलब है बढ़ोतरी होना, मीन्स लैंड का बढ़ना, जबकि डिलूवियन का मतलब है कम हो जाना, कि यदि कोई भी लैंड था वो डिलूविड हो जाता है, मीन्स अगर वो डिमिनिश हो जाता है, कम हो जाता है, and to an extent greater than that of half hectare, half hectare से ज़्यादा के लिए, तो जो भी लैंड रेवेन्यू था उसको रिड्यूस कर दिया जाएगा। Okay, so this is 203। Then section 204 में आपको याद रखना है अबाउट द अथॉरिटी, कि यदि कोई भी डिस्प्यूट अराइज होती है रिगार्डिंग दिस एलुवियल और डिलूवियल लैंड, कि हम कह रहे हैं कि ये तो एलुवियल लैंड इतना है, लेकिन अगर कहा जा रहा है कि नहीं हाफ हेक्टेयर नहीं हाफ हेक्टेयर से कम है, या किसी भी तरह की अगर कोई भी डिस्प्यूट अराइज होती है तो उस डिस्प्यूट को डिसाइड कौन करेगा? सब डिविजनल ऑफिसर। एसडीओ के पास ये राइट है, एसडीओ के कोई अथॉरिटी दी गई है कि वो डिसाइड करेंगे अगर कोई भी एलुवियल लैंड या डिलूवियल लैंड से रिलेटेड डिस्प्यूट अराइज होती है तो। Then section 205 consolidation of holdings. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका for prelims as well as for mains exam, जहाँ पर आपसे शॉर्ट नोट्स में ये भी पूछा जा सकता है कि what is the meaning of consolidation, या आपसे क्वेश्चन बन सकता है regarding the whole procedure of consolidation, कि कंसोलिडेशन का क्या प्रोसीजर अपनाया जाता है। ओके, सो सेक्शन 205 में देखिए डेफिनेशन दी गई है कि कंसोलिडेशन का क्या मीनिंग है, जिसे कि हिंदी में क्या कहते हैं, चकबंदी। आपने सुना भी होगा कि चकबंदी की जा रही है। ओके, सो कंसोलिडेशन का मतलब है कि सपोज ये कोई लैंड है, इस लैंड को दोबारा से डिस्ट्रीब्यूट करना ताकि जो भी भूमि स्वामी हैं उनको एक कॉन्टीन्यूस प्लॉट ऑफ लैंड दिया जा सके और ताकि उस कॉन्टीन्यूस प्लॉट ऑफ लैंड में वो सही से कल्टीवेशन कर सकें। ठीक है, कि सपोज़ कीजिए कि ये एक पूरा विलेज है, अब इसमें मैं हूँ, मेरा कोई लैंड यहाँ पर था, फिर थोड़ा सा मेरा लैंड यहाँ पर था, थोड़ा सा मेरा लैंड यहाँ पर था। अब ये छोटे छोटे मेरे जो लैंड के पीसेस थे ये अलग अलग जगह पर थे। अब इन अलग अलग जगहों से क्या हो रहा था कि मैं प्रॉपरली एग्रीकल्चर की एक्टिविटीज़ को नहीं कर पा रही थी।
तो जब कंसोलिडेशन होगा, चकबंदी होगी, तो उस समय क्या किया जाएगा, इस पर्टिकुलर ये जो जितने भी लैंड है मेरे अलग अलग जगहों पर, इन लैंड के रिस्पेक्ट में मुझे क्या किया जाएगा, एक ही जगह पर एक continuous plot of land, suppose ये इतना बड़ा कॉन्टीन्यूस प्लॉट ऑफ लैंड मुझे दे दिया जाएगा, मुझे अलॉट कर दिया जाएगा ताकि यहाँ पर मैं सही तरह से कल्टीवेशन कर सकूँ। सो, इसी को कंसोलिडेशन कहा जाता है। ओके, एंड देन यहाँ पर कंसोलिडेशन ऑफिसर बताया गया है कि जो आपके रेवेन्यू ऑफिसर्स होते हैं वही कंसोलिडेशन ऑफिसर कहलाए जाते हैं, लेकिन not below the rank of tehsildar. Means या तो तहसीलदार या तहसीलदार से ऊपर की रैंक के जो ऑफिसर्स हैं वो क्या कहलाए जाएंगे, कंसोलिडेशन ऑफिसर कहलाए जाएंगे। ओके, और वही कंसोलिडेशन की प्रोसीडिंग्स को कैरी ऑन करेंगे। देन सेक्शन 206 से प्रॉपर प्रोसीजर बताया गया है कि कंसोलिडेशन प्रोसीडिंग्स किस तरह से शुरू होंगी। देखिए, कंसोलिडेशन को स्टार्ट करने के लिए या तो जो भूमि स्वामी है वो खुद, या फिर जो भी वहाँ पर पूरा विलेज है उसके, अभी देखिए यहाँ पर देखा जाएगा, लिखा होगा कि not less than that of two, two third of the bhumi swamis. देखिए two third of the bhumi swami of village, कि जो भी पूरा विलेज है उसके टू थर्ड भूमि स्वामीज या फिर जिस भी पर्टिकुलर भूमि स्वामी का वो लैंड है जो चाहते हैं कंसोलिडेशन कराना, वो खुद एक एप्लीकेशन लगा सकते हैं कंसोलिडेशन ऑफिसर के पास कि इस पर्टिकुलर होल्डिंग के रिस्पेक्ट में हम चाहते हैं कि कंसोलिडेशन किया जाए। या कलेक्टर अगर चाहे तो वो on his own motion means suo motu, ठीक है, कलेक्टर अगर चाहे तो वो सुओ मोटो भी इस तरह से कंसोलिडेशन के प्रोसीडिंग्स को स्टार्ट कर सकते हैं। देन इस तरह से कंसोलिडेशन की प्रोसीडिंग्स शुरू होंगी। देन या तो उसे एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया जा सकता है अंडर सेक्शन 207, या कंसोलिडेशन के एप्लीकेशन को एडमिट कर लिया जाएगा अंडर सेक्शन 208। अब यदि कंसोलिडेशन के एप्लीकेशन को कंसोलिडेशन ऑफिसर ने एक्सेप्ट कर लिया तो वो क्या करेंगे, कंसोलिडेशन की प्रोसीडिंग्स को शुरू करेंगे और एक स्कीम ऑफ कंसोलिडेशन प्रिपेयर की जाएगी। ठीक है, कौन प्रिपेयर करेगा, देखिए या तो जो भूमि स्वामी हैं जिन्होंने एज पर सेक्शन 206 वो एप्लीकेशन फाइल की थी, वो भूमि स्वामी या तो खुद या फिर जो कंसोलिडेशन ऑफिसर हैं वो एक स्कीम बनाएंगे। Okay, that is scheme of consolidation उनके द्वारा बनाई जाएगी। एंड यदि no scheme is submitted with the application, यदि जिस समय एप्लीकेशन बनाई गई थी, मीन्स जो भूमि स्वामी है उन्होंने जब एप्लीकेशन लगाई थी उस समय अगर उन्होंने कोई भी स्कीम नहीं दी थी तो कंसोलिडेशन ऑफिसर एक proper scheme of consolidation prepare करेंगे।
लेकिन जो भी ये स्कीम बनाई गई है this is subject to the confirmation of collector. ये आपका क्वेश्चन Prelims में बन सकता है कि जो कंसोलिडेशन स्कीम होती है उसको प्रिपेयर कौन करेगा, तो याद रखेंगे कि भूमि स्वामी या तो या फिर जो कंसोलिडेशन ऑफिसर हैं वो स्कीम को प्रिपेयर करते हैं, but this scheme is to be confirmed by the collector. Confirm कौन करेगा? कलेक्टर उस स्कीम को कंफर्म करेंगे। ओके, देखिए यहाँ पर 2010 में यही बात बताई गई है दोबारा से कि confirmation by the collector. Then, uh, 211, 12, ये सब आप केवल हेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से याद रख सकते हैं। उसके बाद then we come to section 222 पर आ जाते हैं सीधा रिगार्डिंग पटेल्स। देखिए विलेज ऑफिसर्स, सो सेक्शन 222 बताता है अपॉइंटमेंट ऑफ पटेल। पटेल को हिंदी में भी पटेल ही कहा जा रहा है कि subject to the rules made under section 258 collector जो है वो क्या करेंगे, अपॉइंट करेंगे फॉर ईच विलेज और a group of villages one और मोर पटेल्स, कि एक विलेज के लिए या तो या फिर दो तीन विलेजेस के लिए एक ही पर्सन को एज अ पटेल अपॉइंट किया जा सकता है। और कौन अपॉइंट करेगा पटेल? पटेल्स को अपॉइंट किया जाता है by the collector. Okay, so ये क्वेश्चन आपसे बन सकता है इन Prelims कि पटेल्स को अपॉइंट कौन करता है, तो आपको याद रखना होगा कलेक्टर जो है वो पटेल्स को अपॉइंट करते हैं। ऑल्सो जो पटेल्स का रेमुनरेशन है कि उन्हें कितना, अ, अमाउंट एज अ सैलरी कहें कि इस तरह से उन्हें रेमुनरेशन दिया जाएगा, वो भी कौन फिक्स करेगा, कलेक्टर के द्वारा ही रेमुनरेशन फिक्स किया जाएगा। देन सेक्शन 224 बताता है about the duties of Patel कि ये जो पटेल्स हैं इनकी क्या ड्यूटीज़ हैं, क्या ये काम करेंगे। तो इनकी ड्यूटी है कि ये लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करेंगे या विलेज की जो भी स्थिति है उससे रिलेटेड कोई भी रिपोर्ट्स देनी है तो वो भी पटेल्स के द्वारा ही बनाई जाएँगी, या ये भी उनके द्वारा चेक किया जाएगा कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई अन्य पर्सन किसी तरह का एनक्रोचमेंट कर रहा हो या किसी भी लैंड को जो है वो, कि अगर कोई पर्सन कोई इस तरह का लैंड के ऊपर एनक्रोचमेंट कर रहा है, ज़बरदस्ती कब्जा कर रहा है, अतिक्रमण कर रहा है, तो इस चीज़ को भी पटेल इंक्वायरी करेंगे, वो देखेंगे कि कहीं ऐसा तो गलत कुछ नहीं हो रहा है। ओके, एंड वही ध्यान रखेंगे कि क्या, अ, लैंड को प्रॉपर सैनिटरी कंडीशंस जो है वहाँ पर विलेज में, अ, लोगों को दी जा रही हैं या नहीं, या किसी भी तरह से कोई पर्सन अनऑथराइज्ड मैनर में किसी लकड़ी को वहाँ से काट तो नहीं रहा है, या, अ, किसी भी पर्टिकुलर मिनरल्स को तो ऑब्टेन नहीं कर रहा है अनऑथराइज्ड तरीके से। तो ये सब पटेल की कुछ ड्यूटीज़ यहाँ पर बताई गई हैं। देन सेक्शन 226 बताता है रिमूवल ऑफ पटेल्स। देखिए यहाँ पर बार बार आपको कुछ चीज़ें सेम ही दिख रही हैं, मतलब आपको बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं है, केवल आप याद रखें कि पटेल्स को अपॉइंट कौन करता है, कलेक्टर। अब यहीं से आपको चीज़ें याद रहेंगी कि कलेक्टर ने ही उन्हें अपॉइंट किया है, उनके रेमुनरेशन को भी कलेक्टर ही डिसाइड करेंगे। और यदि कोई भी इस तरह की सिचुएशन अराइज होती है कि पटेल को रिमूव करना है तो रिमूवल भी कलेक्टर के द्वारा ही किया जाएगा। अब यहाँ पर बस आपको एक एक्सेप्शन याद रखना होगा, सेक्शन 227, और यहीं से Prelims का क्वेश्चन बनता है कि पटेल्स को पनिशमेंट कौन देता है। जहाँ तक अभी हमने देखा कि बार-बार कलेक्टर का ही नाम आ रहा है कि कलेक्टर ही अपॉइंट करेगा, कलेक्टर ही रेमुनरेशन डिसाइड करेगा, लेकिन जब हम पनिशमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर तहसीलदार को ये पावर दी गई है कि तहसीलदार एक हज़ार रुपये तक का फ़ाइन इम्पोज कर सकते हैं ऑन पटेल। यदि पटेल अपनी जो भी ड्यूटीज़ हैं उन्हें सही से परफॉर्म नहीं करते हैं तो तहसीलदार के द्वारा पटेल के ऊपर एक हज़ार रुपये तक का amount as a fine impose किया जा सकता है। Then we come to section 230। देखिए 230 हमने जब कोतवार इम्पॉर्टेंट है, ये हमने पढ़ा था अलॉन्ग विद सर्विस लैंड। जब हमने सर्विस लैंड के बारे में पढ़ा था तो वहाँ पर हमने कोतवार जो ये शब्द है इसको भी वहीं पर पढ़ा था। ओके, तो सेक्शन 230 आपको याद रखना है कि विलेज या ग्रुप ऑफ विलेजेस के लिए कोतवार्स को अपॉइंट किया जाता है। बेसिकली कोतवार कौन होते हैं? कोतवार बेसिकली एक तरह से एक चौकीदार या कहें कि विलेज वॉचमैन की तरह होते हैं। जैसा कि सबसेक्शन 2 में मेंशन भी किया गया है कि अगर कोई पर्सन जो कि भोपाल रीजन में एज अ वॉचमैन वर्क कर रहा है या सिरोंज रीजन में चौकीदार के रूप में है या विंध्य प्रदेश रीजन में है, तो ये सभी क्या होंगे, कोतवार कहलाए जाएंगे। देन सेक्शन 231 कि कोतवार का जो रेमुनरेशन है वो कौन डिसाइड करेगा, तो यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट जो है वो डिसाइड करेगी कि कोतवार को कितना अमाउंट एज अ रेमुनरेशन मिलना चाहिए। Okay, then we come to section next आपका इंपॉर्टेंट आता है 234, that is preparation of निस्तार पत्रक। ये इंपॉर्टेंट है, निस्तार पत्रक एंड वाजिबुल अर्ज, ये दो टर्म्स आप पढ़ेंगे। सो निस्तार पत्रक क्या होता है और कौन बनाता है?
याद रखें कि जो सब डिविजनल ऑफिसर हैं वो क्या करते हैं, एक निस्तार पत्रक बनाते हैं। किसके लिए? एवरी विलेज के लिए। यानी कि आपको याद रखना है कि जो निस्तार पत्रक है ये केवल विलेज से रिलेटेड ही एक तरह का, अ, डॉक्यूमेंट है, वी कैन से। सो किससे रिलेटेड है? विलेज से रिलेटेड एक निस्तार पत्रक बनाया जाता है by the sub divisional officer. और इस निस्तार पत्रक में क्या लिखा जाएगा? सो इस निस्तार पत्रक में बताया जाएगा about the unoccupied land in village, कि ये जो गांव है इस गांव में ये ये पर्टिकुलर एरियाज हैं जो कि खाली हैं, अभी भी वहाँ पर कोई नहीं रह रहा, अनऑक्यूपाइड ये लैंड है, उसके बारे में प्रॉपर डिटेल्स होती हैं इन द निस्तार पत्रक। देन सेक्शन 235 और डिटेल में बता रहा है कि निस्तार पत्रक में क्या-क्या, अ, मैटर्स जो हैं वो इंक्लूड किए जाएंगे। सो, इसको आप पढ़ सकते हैं। Uh, we come to section 242, that is Wajib ul Arz. This is Wajib, W A Z I B, should it should be B boy. So Wajib ul Arz means, देखिए यहाँ पर भी कौन प्रिपेयर करेगा, सब डिविजनल ऑफिसर क्या करते हैं, एक वाजिबुल अर्ज प्रिपेयर करते हैं। आपको केवल इतना याद रखना है कि जो वाजिबुल अर्ज है वो एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि कस्टम्स से के साथ डील करता है कि किसी भी विलेज में अगर किसी पर्सन का कोई कस्टम था तो उस कस्टम से रिलेटेड ये डॉक्यूमेंट है, दैट इज़ वाजिबुल अर्ज, जिसमें बताया जाता है about the right of irrigation और द राइट ऑफ ईजमेंट या फिशिंग के राइट से रिलेटेड। तो ये सभी जो भी कस्टम्स हैं इन सभी कस्टम्स का एक तरह से रिकॉर्ड बनाया जाएगा and that record is called as Wajib ul Arz. Okay, and यदि वाजिबुल अर्ज में जो भी, अ, मेंशन किए गए हैं कस्टम्स, उससे अगर कोई पर्सन सेटिस्फाइड नहीं है, आप कोई सूट इंस्टीट्यूट कर सकते हैं उसके against in the civil court. Okay, uh, so next we come to section 243। इसको आप हेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखें कि सेक्शन 243 बात करता है अबाउट आबादी। देन आपका इंपॉर्टेंट आएगा section 248 regarding the penalty for unauthorised taking possession of land. यदि कोई भी पर्सन अनऑथराइज्ड तरीके से किसी भी लैंड का पजेशन ले लेता है तो उसके ऊपर किस तरह से पेनल्टी इम्पोज की जा सकती है। तो यदि कोई भी पर्सन अनऑथराइज्ड मैनर में किसी भी अनऑक्यूपाइड लैंड का पजेशन ऑब्टेन करता है, मीन्स आपका वो लैंड नहीं है, आपका कोई अधिकार नहीं था, लेकिन आपने अनधिकृत तरीके से उस पर्टिकुलर लैंड के ऊपर एक तरह से कब्जा किया और वहाँ पर आपने अपना उसको अपने अधिकार में ले लिया, तो ऐसे सिचुएशन में आपके ऊपर पेनल्टी इम्पोज की जा सकती है। कौन इम्पोज करेगा? देखिए लिखा है कि तहसीलदार।
तहसीलदार पहले आपको समरीली इजेक्ट करने के लिए कहेंगे, मीन्स आपसे कहा जाएगा कि आप उस पर्टिकुलर लैंड से बेदखल हो जाएं, बाहर निकल जाएं, क्योंकि आपका कोई अधिकार उस लैंड के ऊपर नहीं है। ओके, लेकिन फिर भी यदि आप वहाँ से लैंड को खाली नहीं करते हैं तो आपके ऊपर पेनल्टी इम्पोज की जा सकती है which may extend up to one lakh rupees. एक लाख रुपए तक की पेनल्टी आपके ऊपर इम्पोज की जा सकती है। सो, ये सब देखिए तहसीलदार आपको याद रखना है मोस्ट इंपॉर्टेंट कि तहसीलदार इस तरह की प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट करेंगे और तहसीलदार के द्वारा ही अनऑथराइज्ड पोजेशन को हटाया जाएगा। अब 248 की तरह आपको 250 याद रखना है रिगार्डिंग रीइंस्टेटमेंट ऑफ भूमि स्वामी इम्प्रॉपरली डिस्पोजेस्ड। यदि कोई भी ऐसा भूमि स्वामी है जिसको इम्प्रॉपरली डिस्पोजेस कर दिया गया, मीन्स ये आपका लैंड था, आप यहाँ रह रहे थे, लेकिन कोई अन्य पर्सन आता है, ज़बरदस्ती आपको यहाँ से बाहर कर देता है और ख़ुद आपकी जगह पर रहने लग जाता है, मीन्स भूमि स्वामी को इम्प्रॉपर तरीके से डिस्पोजेस कर दिया जाता है यदि, तो तहसीलदार ही फिर यहाँ पर एक्शन लेंगे। क्या एक्शन लेंगे? देखिए यहाँ पर लिखा है कि the tehsildar shall on the application of भूमि स्वामी, या तो भूमि स्वामी की एप्लीकेशन के बेसिस पर या तहसीलदार को अगर खुद ऐसा पता चलता है तो तहसीलदार खुद भी अपने आप से सो मोटू प्रोसीडिंग्स को इनिशिएट कर सकते हैं। तो ये दो पॉइंट्स आप याद रखेंगे कि या तो on the basis of application of भूमि स्वामी या फिर अगर सो मोटू तहसीलदार को ऐसा पता चलता है तो तहसीलदार खुद भी इस तरह से यहाँ पर इंक्वायरी स्टार्ट कर सकते हैं कि क्या जो भूमि स्वामी है उसे इम्प्रॉपरली डिस्पोजेस किया गया है, और यहाँ पर फिर ऑर्डर किया जाएगा कि जो भूमि स्वामी है उसको उसका लैंड दोबारा से वापस दिलाया जाए, रीस्टोर कराया जाए। ओके, सो ये प्रोसीजर आपको याद रखना है। मेनली जो Prelims में क्वेश्चन बनेगा वो रिगार्डिंग अथॉरिटी ही बनेगा कि कौन एक्शन लेगा। और यहाँ पर आपको काफ़ी ऑप्शंस दिए जा सकते हैं कि तहसीलदार या फिर आपको एसडीओ, इस तरह से लिख करके चार ऑप्शंस बनाए जा सकते हैं। तो आपको याद रखना है कि तहसीलदार के द्वारा ही यहाँ पर एक्शन लिया जाएगा। Then यहाँ से आपका एक इम्पॉर्टेंट बनता है 257 को आप याद रखेंगे। देखिए 257 जब आप पढ़ें तो आपको याद आना चाहिए कि इसी तरह का एक प्रोविज़न हमने पीछे भी पढ़ा है। देखिए exclusive jurisdiction of the revenue authorities, कि जो भी रेवेन्यू अथॉरिटीज़ हैं उनका एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन है और सिविल कोर्ट के द्वारा किसी भी तरह का कोई इंटरफेरेंस नहीं किया जाएगा। इसी तरह का प्रोविज़न हमने कुछ पढ़ा था अंडर सेक्शन 111, तो उसको भी आप याद रखें साथ के साथ। ओके, सो here I think यही बस इंपॉर्टेंट सेक्शंस आपके बनते हैं। ओके, सो नेक्स्ट हम देखते हैं 258 जनरल रूल मेकिंग पावर। ये जनरली रूल मेकिंग की जो पावर होती है वो स्टेट गवर्नमेंट को ही दी जाती है। तो कोई भी अगर रूल्स बनाने हैं तो वो कौन बनाएगा? स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा रूल्स बनाए जाएंगे। सो आई होप, uh, बस यही कुछ इंपॉर्टेंट आपके प्रोविजंस थे। आपको देखिए क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको अथॉरिटीज़ से रिलेटेड पॉइंट्स याद रखने हैं कि किस पर्टिकुलर सेक्शन में किसको ऑथराइज़ किया गया है, कि कौन वो अथॉरिटी है जो कि कोई एक्शन लेगा, या फिर जहाँ पर कोई टाइम पीरियड अगर मेंशन किया गया है कि सपोज सिक्स मंथ्स, टू मंथ्स, या कोई पेनल्टी का अमाउंट अगर मेंशन किया गया है, तो वो सब चीज़ें आप पूरे फोकस के साथ अच्छे से रिवाइज करके जाएँ। और काफ़ी क्वेश्चंस जो है आपके वो डायरेक्ट, अ, सेक्शन बेस्ड भी बन सकते हैं। ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है so you can press the like button, you can share this video with your friends and you can subscribe our channel, press the bell icon ताकि आपको सभी हमारे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। इसी तरह से समय-समय पर हम वीडियोस लाते रहेंगे जो कि अपकमिंग एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल हो सकती हैं। आई होप कि आपके लिए ये हेल्पफुल रहा होगा video and good luck for your exam. Stay tuned with our channel. Thank you.